विधास सभा चुनाव को लेकर नमांकन के बाद अबुमीदवारों ने प्रचार तेज़ कर दिया है। शुमला शहरी से कॉंग्रेस उमीदवार हरीश जनार्था ने डो टो डोर प्रचार शुरू कर दिया है। हरीश जनार्था बुदवार को शुमला के अना डेल में प्रचार करने पहुँचे। इस दुरान उन्होंने वहाँ पर कार्याले का उद्गाटन करने के साथ ही मज़ज़ूर में प्रचार किया और लोगों से सहयोगी अपिल भी की। साथ ही उन्होंने दावा किया कि अगर कॉंग्रस पिछले 15 सालों से शुमला शेहरी से सत्ता से बाहर है और जो ग्रहन लगा है इस बार उसे तोड़ा जाएगा और शेहर की जनता उन्हें चुता कर विधान सबा बेज़ूगी। उन्होंने कहा कि वे शुमला शेहर के चपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपचपच सिटी के तहट इस चमला शहर के लिए काफी जादा पैसा मिला है लेकिन पॉलिंग ना होने के चलते पूरा पैसा बरबाद किया गया जिस तरह से इस चमला शहर में काम होना चाहिए था वह नहीं हुआ जबकि शहर की वाटों में काम लोगों की राय लेने के बाद किया जाना था लेकिन सरकार ने केवल डंगे लगाए है। पूरा विश्वास है कि जो 15 साल से यहां पे BJP का राज चल रहा था तो हमें इस वरी विश्वास है कि वो एक हम उस गरहन को तोड़ेंगे और कॉंग्रेस यहां पे भाहुमत से जीटके अच्छे मादिन से जीटके हम विदान सावर में जाएंगे। इसमें सबसे पहले जो जितना पैसा इस बार ही आया स्मार्ट सिटी में मेरे खाल में शिमला शेयर की हिस्ट्री में इतना पैसा कभी नहीं आया था। तो उसका यूटलाइजेशन जो वो प्रॉपर लीनी हो पाया है। उसमें उनकी जितने लाइक विजन थी जिसा लाइक उनने सोचा था उसके मताविक उनने वो पैसा इन्वेस्ट किया कि जो कि बिल्कुल ही किसी भी आम जंता के काम नहीं आपाया और जो उसकी वेस्ट ही हुई है। इतना पैसा आने से सबसे पहले एक प्लैन बननी चाहिए थी शिमला शेयर के लिए और वो पब्लिक में जाने चाहिए थी और पब्लिक उसको बताती कि उनकी क्या नीड है। जब इतना बड़ा आमाउंट और इतनी बड़ी प्लैन शिमला शेयर के लिए तो वा पर अमाउंट्स में वो काम होता राज बच्पन से इसी शेहर में रहे हैं और बड़े पले हुए हमारी एजुकेशन भी यहीं से है तो लगबग हम शेहर का चपा चपा जानते हैं और जो यहां की जो में प्राब्लम्स हैं उन से हम वाकिफ हैं कई जगा एंबुलेंस रोड़ नहीं है और मैक्सिमम जगा पारकिंग नहीं है और जो हमारे यह ट्रैफिक का जो प्लाइन है यह हर रोज भी आपके पास यहां पे शिमला शेहर में जैम लगते हैं यह एक टुरिस्ट डेस्नेशन है लोगों का आना जाना बहुत हैं यहां पे तो उस ट्रैफिक कोस्ट के से प्लाइन किया जाना चाहिए और यहां पे जो पानी की प्रॉबलम है बहुत प्रॉबलम्स है शेहर के अंदर जो आपको इमेजिटली अड्रेस करने की ज़रूरत है और उसके लिए हम बैटके एक प्लाइन बनाएंगे और वो जो प्लाइन बनेगी वो वार्ड वाईज एक्जिकूट होगी और वार्ड के जो लोग है जो शिमला की जनता है वो अपनी प्रॉबलम्स मतलब सामने लाएंगे और उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना जाया क्योँकि रहना तो लोगों ने वाड़् में और डिफरेंट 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 डिरिया में जो यहां की लोग रह रहे हैं तो अगर आपने समार्ट सिटी बिनानी है जिस चीज की जहांपर डिमांड है वो चीज वहां पर होनी चाहिए स्मार्ट सिटी बिजाने के वज़ाए आपने इस सिटी को बहुत अगली बिना लिया और उस तरिके से जिस तरिके से इनने काम किया है मुझे लगए उसकी यूटलाइजेशन प्रॉफरली नहीं हो पाई